Hello everyone, welcome to Adda247. मैं रिया चौहान, आपकी दोस्त और होस्ट फॉर social science आपके लिए लेकर आई हूँ आज चैप्टर नंबर सेवन यानी कि outcomes Of Democracy का वन शॉट रिवीजन। हमने जो है वो सिविक्स कंप्लीट कर लिया है एकदम बढ़िया से, ज्योग्राफी हमारा कंप्लीट हो चुका है, हिस्ट्री हमारा कंप्लीट हो चुका है। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था जब मैं आई थी तभी कि सबसे पहले मैं आपको सारे चैप्टर्स एक एक करके अच्छे से समझाऊंगी, बढ़िया से रेगुलर सेशंस लेके, ताकि आपको यदि अभी तक ये लग रहा हो कि मैडम हमने तो दिसंबर तक भी sst की किताब को हाथ तक नहीं लगाया, हम पढ़ाई कर सकते हैं, तो बिल्कुल आप कर सकते थे, है ना। आपके पास में बहुत अच्छा समय था, आपके पास में सारी क्लासेस अवेलेबल थी, अभी भी इवन आप चाहो तो अभी भी आप कर सकते हो, है ना। अब जो है वो हमारे पास में इस चैप्टर के बाद में आपका एट्थ चैप्टर तो आ नहीं रहा सिलेबस में, है ना। इसके बाद में जो है वो आपका हम लोग इकोनॉमिक्स कवर कर लेंगे, तो वो भी बहुत ईजी है, चार पांच चैप्टर है उसके अंदर आपके जो आने वाले हैं, तो उनको भी हम बढ़िया से कर लेंगे एकदम मस्त से, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है वो सिविक्स के लास्ट चैप्टर की बात करने वाले हैं। आज जो है ये सेशन आपका प्रीमियर है, है ना। आपके जो भी डाउट्स है प्लीज़ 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 आप पक्के से कमेंट सेक्शन में लिख देना, है ना। वैसे तो मैं समझाऊंगी इसी तरीके से कि आपके डाउट सारे क्लियर हो जाए, क्योंकि मुझे पता है यूजुअली बच्चों को इस चैप्टर में कहाँ कहाँ डाउट आता है, है ना। तो हम वो डाउट जो है वो पहले ही हर टॉपिक के साथ में मैं आपको क्लियर करवाती चलूँगी, तो आप उसकी चिंता बिल्कुल भी नहीं करिएगा। क्लियर है, समझे? दो मिनट नोट्स भी हम चालू कर लें ताकि हम जो है वो लिखने में हमें आपको बताने में समस्या ना आए, है ना। ठीक है, तो ये वाला चैप्टर थोड़ा सा थोड़ा सा आपके दूसरे चैप्टर से अलग है। आपको अधिकतर ऐसा लगता भी है और वाकई में ऐसा है भी कि ये चैप्टर आपके बाकी सारे चैप्टर से थोड़ा अलग है। ऐसा क्यों? क्योंकि इस चैप्टर में हमको कोई पर्टिकुलर कहानी नहीं दिखती। आप सोचो कि ये चैप्टर जो है एक फिलोसॉफिकल चैप्टर है, एक सीख लेने वाला चैप्टर है। क्लियर है, समझ में आया? जैसे कि ये चैप्टर आपको ये बताता है कि आपने नाइन्थ क्लास से डेमोक्रेसी के बारे में पढ़ना शुरू किया था, तब से आपकी डेमोक्रेसी की जर्नी शुरू हुई थी, why democracy, what is democracy करके। फिर नाइन्थ में आपने पूरा डेमोक्रेसी के बारे में सब कुछ पढ़ा। टेंथ में भी हमने आके जो है वो डेमोक्रेसी के बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़ी, जैसे पावर शेयरिंग, फेडरलिज्म, है ना, gender, religion, caste, political parties कैसी होती है। अब फाइनली जो है हम इस डेमोक्रेसी की चीज़ को ख़त्म कर रहे हैं। कैसे ख़त्म करेंगे? तो ये चैप्टर आपको बताता है कि अब हम डेमोक्रेसी को एग्जामिन करेंगे, है ना। क्या करेंगे? एग्जामिन करेंगे, मतलब एग्जामिन करेंगे मतलब टेस्ट लेंगे डेमोक्रेसी का अलग अलग क्राइटेरिया के ऊपर, है ना। क्योंकि हमने डेमोक्रेसी की इतनी बातें सुन ली दोनों क्लासेस मिला के, नाइन टेंथ मिला के, कि डेमोक्रेसी ऐसी है, डेमोक्रेसी वैसी है, फलाना है, ऐसा करती है, वैसा करती है, बहुत अच्छी है, लोग बहुत पसंद करते हैं ये गवर्नमेंट को फॉलो करना या अपनी देश में ये गवर्नमेंट को रखना। तो ऐसे क्या कारण है, ऐसे क्या कारण है कि लोग जो है वो डेमोक्रेसी को इतना पसंद करते हैं, ठीक है। तो हम इस पूरे चैप्टर में ये देखते हैं, हम अलग अलग एस्पेक्ट रखते हैं, अलग अलग क्राइटेरिया रखते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप अपना देखो, है ना, जैसे कि आप जो क्या करते हो पूरे साल भर एग्जाम देते हो, है ना, टेंथ क्लास की पूरे साल भर एग्जाम देते हो, फिर एग्जाम देते हो, फिर फाइनली जो है आपको आंका जाता है ना, ठीक है, आपको आंका जाता है किस बेसिस पे कि आपकी हैंड राइटिंग कैसी है, है ना, आपने प्रोजेक्ट वर्क दिया कि नहीं, आपने मैप वर्क कैसे किया, आपने आंसर सही तरीके से लिखे कि नहीं, उस हिसाब से आपको मार्क्स दिए जाते हैं और उस हिसाब से आपको इंटेलिजेंट या ऐसा कुछ जो है वो excellent performance, good performance, very good performance, ऐसा जो है आपको क्या दिया जाता है, टैग दिया जाता है, ठीक है, समझ में आया। तो वैसे ही आप डेमोक्रेसी को समझ लो, मतलब अब हम इस पूरा हमने डेमोक्रेसी के बारे में पढ़ लिया, अब यहाँ के यहाँ पे आके हम डेमोक्रेसी का टेस्ट लेंगे कि वाकई में डेमोक्रेसी अच्छी है क्या। तो हम किस किस बेसिस पे टेस्ट लेंगे कि भैया ये अकाउंटेबल है कि नहीं, रिस्पॉन्सिबल है कि नहीं, लेजिटिमेट है कि नहीं। फिर हम देखेंगे कि ये इकोनॉमिक पावर्टी या फिर इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ को ख़त्म करती है या नहीं, या फिर इकोनॉमिक डेवलपमेंट को आगे बढ़ाती है या नहीं, या फिर जहाँ पर सोशल डाइवर्सिटी होती है यानी कि अलग अलग लोग होते हैं उनको अकोमोडेट करती है कि नहीं, है ना। इन इन क्राइटेरियाज के ऊपर हम क्या करेंगे, बात करेंगे। लास्ट में हम देखेंगे कि कैसे ये डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल जो है वो भी देती है या नहीं। तो ये कुछ क्राइटेरिया है, हर क्राइटेरिया में हम देखते हैं कि डेमोक्रेसी ऐसा करती है या नहीं, फिर हम बात करते हैं, है ना, कि करती है कि नहीं, तो फिर हम कंक्लूजन निकालते हैं कि हाँ करती है या फिर नहीं करती है। तो ऐसे में फिर अगर नहीं करती है तो भी हम डेमोक्रेसी को क्यों चूज करते हैं, ऐसी हम बातें करते हैं हर एक टॉपिक के अंदर। क्लियर है आपको, समझ में आया? यही आपका पूरा चैप्टर है, ठीक है। तो हम जो है जब आपके चैप्टर की शुरुआत की जाती है तो उसमें आपको बताया जाता है, उसमें आपको बताया जाता है कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम कुछ सवाल पूछेंगे, है ना, कि डेमोक्रेसी आखिर करती क्या है, पहली बात है ना, कि डेमोक्रेसी टोटल कंक्लूजन निकालेंगे हम नाइन टेंथ का और बताएंगे कि डेमोक्रेसी आखिर करती क्या है। दूसरा सवाल ये होगा कि क्या क्या ऐसे आउटकम्स हैं जो कि हम डेमोक्रेसी से क्या कर रहे हैं, एक्सपेक्ट कर रहे हैं, मतलब उम्मीद कर रहे हैं, और क्या डेमोक्रेसी इन उम्मीदों पे खरी उतरती है कि नहीं। तो मतलब पूरा चैप्टर आपकी इसी बात के ऊपर निर्भर है, या पूरे पूरा चैप्टर यही बताता है कि हम क्या करते हैं, अलग अलग उम्मीदें रखते हैं डेमोक्रेसी से कि अकाउंटेबल है कि नहीं, रिस्पॉन्सिबल है कि नहीं, लेजिटिमेट है कि नहीं, पावर्टी हटाती है कि नहीं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट करती है कि नहीं, सोशल अकोमोडेशन करती है कि नहीं, डिग्निटी प्रोवाइड करती है कि नहीं, ये हम एक्सपेक्टेशन रखते हैं। फिर डेमोक्रेसी हर एक टॉपिक में हम ये बात करते हैं कि डेमोक्रेसी उन उम्मीदों पे खरी उतर रही है या नहीं। अगर खरी उतर रही है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं खरी उतर रही तो भी फिर हम डेमोक्रेसी को क्यों पकड़ के रखते हैं, डेमोक्रेसी को छोड़ते क्यों नहीं है, है ना। तो फिर ये सारी बातें हम हर टॉपिक के अंदर करते हैं। तो ये तीन क्वेश्चन के ऊपर आपका पूरा चैप्टर जो है वो बेस्ड है। क्लियर है, समझ में आया? Will look at the expected and actual outcomes of democracy, है ना, कि हमने हमने डेमोक्रेसी से क्या उम्मीद की और फिर डेमोक्रेसी वाकई में रियल ग्राउंड लेवल पे किस तरीके से काम करती है, ये हम जो है वो पूरे चैप्टर के अंदर देखते हैं, है ना। तो सबसे पहले जो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे बात शुरू होती है पहला टॉपिक कि how do we assess democracy outcomes.
डेमोक्रेसी outcomes मतलब डेमोक्रेसी के जो रिजल्ट्स हैं, है ना, उसको हम कैसे असेस करते हैं। तो ये सोचने के पहले कि कैसे असेस करते हैं, ये सोच कैसे असेस करेंगे तो हम क्या करेंगे, अलग-अलग क्राइटेरिया रखेंगे, जिन क्राइटेरिया के मैं आपको नाम बता रही हूँ उसमें हम क्या करेंगे, इसका असेसमेंट करेंगे, यानी कि टेस्ट लेंगे। लेकिन उसके पहले ये भी समझने की ज़रूरत है कि हम आखिर डेमोक्रेसी का टेस्ट ले क्यों रहे हैं, हम होते कौन है डेमोक्रेसी का टेस्ट लेने वाले। तो देखो, हम टेस्ट इसलिए लेते हैं, डेमोक्रेसी का हम असेसमेंट यहाँ पर आकर इसलिए कर रहे हैं क्योंकि डेमोक्रेसी एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जो लोग सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं, ठीक है, सबसे ज़्यादा लोग जो है वो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पसंद करते हैं। अब देखो होता क्या है ना कि आ, दो चीज़ें हैं, एक तो ये कि पसंद करने के कुछ कारण हैं, ऐसा नहीं है कि ऐसे ही पसंद करते हैं, पसंद करने के कुछ कारण है कि भैया ये लोगों के लिए इक्वालिटी प्रमोट करती है, है ना, मतलब डेमोक्रेसी की गाइडलाइंस है, डेमोक्रेसी का क्राइटेरिया कि अगर आपकी form of government democratic government है तो आपके देश में लोगों को इक्वालिटी मिलनी चाहिए, लोगों की डिग्निटी बनी रहनी चाहिए, है ना, इक्वालिटी जो है वो क्वालिटी होनी चाहिए डिसीजन मेकिंग में। ऐसा नहीं कि जल्दी जल्दी डिसीजन ले लिया छुट्टी करी, नहीं, देरी से डिसीजन लो पर क्वालिटी वाला डिसीजन लो। साथ ही साथ में अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है, कोई दिक्कत होती है, तो उसको सॉल्व करने का भी जो है वो कहीं ना कहीं इसमें मेथड हमको मिलती है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में। साथ ही साथ में यदि कोई गलती करता है बंदा तो ऐसा नहीं कि सीधे उठा के उसको फांसी पे चढ़ा देंगे, ऐसा नहीं, there is a room to correct mistake. ऐसा नहीं कि किसी रूम में भेज देंगे तुम अपनी मिस्टेक ठीक करके आ जाओ, नहीं, उसको मौका दिया जाएगा, है ना, उसको मौका दिया जाएगा, ट्रायल्स लिए जाएंगे उसके, वो कोशिश भी, उसको भी मौका दिया जाएगा कि भैया ऐसा तो नहीं कि तेरे को ज़बरदस्ती फंसाया हुआ है, है ना, अगर तू सही है तो तू अपनी बात भी रख सकता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ राजा ने सोच लिया या किसी गवर्नमेंट ने सोच लिया या जो सरकार है उसने सोच लिया कि हाँ ये गलत है तो फांसी चढ़ा दी, छुट्टी, सामने वाले को बोलने का मौका दिया ही नहीं, ऐसा नहीं होता। डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेसी हमेशा रूम देती है मिस्टेक्स कवर करने, करेक्ट करने के लिए भी, साथ साथ में सामने वाले बंदे को अपनी बात रखने के लिए भी मौका जो है वो डेमोक्रेसी में मिलता है। इन कारणों की वजह से डेमोक्रेसी जो है वो लोगों के प्रति काफ़ी ज़्यादा चर्चित है, क्योंकि देखो डेमोक्रेसी के अलावा कौन कौन सी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है, डिक्टेटरशिप होती है, मोनार्की होती है। तो अब इन, इन दोनों में भी अगर हम देखें, बाकी सबको भी छोड़ के इन दोनों में भी अगर हम देखें तो आपका कुछ नहीं है ना, जनता का कुछ नहीं होता, एक बंदा जो होता है उसकी चलती है, अब वो सही सोचे गलत सोचे जैसा सोचे वैसा पूरे देश में चलेगा। मोनार्की में भी सेम यही केस है, मोनार्की में तो और ऐसा है कि उसका बेटा उसका बेटा उसका बेटा राज करता जाएगा, नए लोगों को जगह ही नहीं मिलेगी, ठीक है, तो ऐसे में प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। लेकिन डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं होता है ना, जनता की, जनता के द्वारा जनता के लिए सरकार जो है वो बनाई जाती है, जनता जब चाहे तब सरकार को गिरा सकती है, जब चाहे तब सरकार को बिठा सकती है, तो सब कुछ जनता के हाथ में। तो जब जनता के हाथ में पावर रहती है ना तो जनता खुश रहती है। मैंने आपको पावर शेयरिंग में बताया कि जब पावर हाथ में रहती है सबके तो सब लोग खुश रहते हैं, है ना। तो इसलिए डेमोक्रेसी काफ़ी ज़्यादा चर्चित है, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, काफ़ी ज़्यादा लोग उसको पसंद करते हैं रखना। अब होता क्या है, अब होता क्या है, हो ये रे, अब मैडम इतनी अच्छी है तो फिर इसका टेस्ट वेस्ट लेने की ज़रूरत क्या है यार, अच्छी है माना, हमको मालूम है, छोड़ो ख़त्म करो। पर ऐसा नहीं है, यहाँ आता है एक डिलेमा, ठीक है, क्या आता है एक डिलेमा, मतलब एक, एक दिक्कत आती है। दिक्कत क्या आती है कि डेमोक्रेसी इतनी सारी बातें कहती तो है, कि हाँ इक्वालिटी प्रमोट होगी, है ना, सोशल कॉन्फ्लिक्ट नहीं होंगे, है ना, करेक्ट मिस्टेक्स करने के लिए रूम दिया जाएगा, है ना, और खूब फ्रीडम दिया जाएगा, सब सब ऐसी बातें जो है वो डेमोक्रेसी बोलती है। पर एक्चुअल में जिस भी देश में जो है वो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है, दिक्कतें भी उतनी ही ज़्यादा होती हैं, है ना, मतलब दिक्कतें भी कई जगह पर हमको देखने को मिलती है। तो फिर ऐसे में क्या करें, है ना, ऐसे में क्या करें? तो इस डिलेमा के कारण, इस डिलेमा के कारण ही हम टेस्ट करते हैं कि चलो ये डिलेमा है, हमको ये वाली, हमको थोड़ा सा कंफ्यूजन है डेमोक्रेसी को लेके, तो चलो देखते हैं एक एक क्राइटेरिया पे हम डेमोक्रेसी का टेस्ट ले लेते हैं, एक एक क्राइटेरिया पे हम डेमोक्रेसी का असेसमेंट ले लेते हैं, तो फिर हम वो असेसमेंट आगे लेंगे। साथ ही साथ में एक और चीज़ है कि देखो, अम, मतलब ऐसा नहीं है कि डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है तो अपने आप कहीं से फ्रीडम आ जाएगा, अपने आप कहीं से इक्वालिटी आ जाएगी, ठीक है। डेमोक्रेसी की ये गाइडलाइन है कि अगर आपने डेमोक्रेसी अडॉप्ट की है तो आप ये, ये सारी चीज़ें फॉलो करो। अब जाहिर सी बात है फॉलो करना जनता के ऊपर है, जनता की सरकार के ऊपर है, जनता में लोगों के ऊपर है, उनकी समझदारी के ऊपर है। जितनी कट्टरता से हम उन चीज़ों को फॉलो करेंगे इतनी जो है वो प्रॉब्लम्स हमारे देश से जाती जाएंगी। लेकिन अगर आप नहीं फॉलो कर रहे हो तो भले आप डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट रख लो, आप उन क्राइटेरियाज को फॉलो ही नहीं कर रहे जो डेमोक्रेसी करने को बोल रही, फ्रीडम देने को बोल रही है, आप फ्रीडम दे ही नहीं रहे हो, है ना, इक्वालिटी देने को बोल रही है, आप इक्वालिटी दे ही नहीं रहे हो, डिस्क्रिमिनेशन हटाने को बोल रहे हो, आप डिस्क्रिमिनेशन हटा ही नहीं रहे हो, तो इसमें डेमोक्रेसी की क्या गलती? वो तो एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है ना, फॉलो करना तो हमारे हाथ में है। समझे कि नहीं समझे, क्लियर है कि नहीं क्लियर है? जैसे कि कई सारे लोग ऐसा कहते हैं कि कथा भागवत बहुत सारी सुनो, कथा भागवत सुनो, कथा भागवत सुनो, कथा भागवत सुनो, स्वर्ग मिलेगा, है ना। तो कथा भागवत की गाइडलाइंस है, आप सिर्फ कथा भागवत नहीं, आप आपकी रिलीजन में जो भी एक होली बुक होती है उसकी आप बात करो, है ना। तो कई सारे आप लोग देखते हो कि बहुत ज़्यादा उन होली किताबों को पढ़ते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें वो पढ़ते हैं, लेकिन अक्ल उनके अंदर कुछ नहीं आती, है ना। वो ऐसे के ऐसे ही पाप जो है वो कर रहे होते हैं, ऐसी कैसी खराब सोच उनकी बनी रहती है। तो हम क्या सोचते हैं कि इतनी कथा भागवत पढ़ता है, इतनी होली बुक्स पढ़ता है, मतलब क्या निकला इसको करने का, इससे अच्छा मत ही पढ़। पर ये गलत है। क्या है कि वो बुक्स जो हैं वो आपको गाइडलाइन देती है कि आप ऐसा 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 करो तो आपका जीवन अच्छा हो जाएगा। अब जाहिर सी बात है जब आप उन चीज़ों को फॉलो करोगे तो आप अच्छे कर्म करोगे, अच्छे कर्म करोगे तो आपको कुछ ऐसा बचेगा ही नहीं कि जो आपको भुगतना पड़े, है ना। तो आपको मोक्ष मिल जाएगा, आपको धरती पे आने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। मतलब ये है कि धरती पे हम जन्म इसीलिए लेते हैं ताकि हमको कुछ ना कुछ भुगतना बाकी होता है, तो हम यहाँ पे उस भुगतने को आते हैं, है ना। लेकिन अगर हम उन होली बुक्स को फॉलो करेंगे, उनकी बातों को समझेंगे, है ना, बहुत सारी चीज़ों को हम समझेंगे कि आखिर कैसे कि उन उसको हमारे जीवन में उतारेंगे, तभी कुछ ना कुछ हो सकता है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो मतलब उन्होंने तो कह दिया कि आप ऐसा करो, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं कर रहे तो ये आपकी गलती। उसमें आप ये तो नहीं ब्लेम कर सकते ना कि इसने कहा कि हाँ हमने पढ़ा भी तो भी कुछ नहीं हो रहा, तो खाली पढ़ने से कुछ नहीं होगा, फॉलो करना पड़ेगा। सेम गोज फॉर डेमोक्रेसी, है ना। फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, गाइडलाइंस है, क्राइटेरिया है, आप उनको फॉलो करोगे तो आपका देश अच्छा चलेगा, है ना, बढ़िया चलेगा, सारी चीज़ें अच्छी होगी। पर आप कट्टरता से फॉलो करो। अब आप उसको फॉलो ही नहीं कर रहे, सिर्फ नाम के लिए रखा हुआ है और बोलोगे कि देश में खुशहाली आ जाए, तो फिर पॉसिबल नहीं है।
है ना। ठीक है, तो एक ये एस्पेक्ट भी है। अब हम क्या करते हैं, इस डिलेमा को जो है वो यहीं पे हमने लिखा हुआ है कि पहले कैसे असेस करना है उसके पहले समझ लेते हैं कि असेसमेंट ज़रूरी क्यों है। इसीलिए है क्योंकि जो है वो काफ़ी सारी एक्सपेक्टेशन है हमारी डेमोक्रेसी को लेकर, और एक डिलेमा भी है। डिलेमा ये है कि डेमोक्रेसी प्रिंसिपल के नाम पे तो बहुत अच्छी है, लेकिन जब प्रैक्टिस में लेकर आओ तो इतनी अच्छी नहीं है, ऐसा हमको लगता है, है ना। तो ये डिलेमा हमको ये सोचने पे मजबूर करता है कि आखिर outcomes democracy के होते क्या हैं, है ना। जो कॉन्सिक्वेंसेस या जो कंक्लूजन निकल के आता है वो डेमोक्रेसी का है क्या, है ना। क्या हम सिर्फ मॉरल रीजन के कारण, सिर्फ नैतिक रीजन के कारण ही डेमोक्रेसी को फॉलो करते हैं, या फिर सही में भी कुछ फैक्ट्स के तौर पर ऐसा है कि हम डेमोक्रेसी को फॉलो करते आ रहे हैं। तो यही जो सारे डाउट्स हैं ना, इसको हम क्या कर रहे हैं, एक एक करके समझ लेते हैं। एक एक करके हर क्राइटेरिया पे डेमोक्रेसी की उम्मीदों को हम देख लेते हैं कि हमको डेमोक्रेसी से क्या उम्मीदें हैं और डेमोक्रेसी रिटर्न में हमको क्या देती है। तो एक एक एस्पेक्ट पे देखेंगे। पहले इस पे देखेंगे कि हमको डेमोक्रेसी से क्या उम्मीदें हैं, पहले हम हमारी उम्मीद रखेंगे, फिर बताएंगे कि आखिर रियलिटी में क्या होता है। इस पे हम उम्मीद रखेंगे, इस क्राइटेरिया पे, फिर बताएंगे रियलिटी में क्या होता है। इस पे उम्मीद रखेंगे, फिर बताएंगे रियलिटी में क्या होता है। इस पे उम्मीद रखेंगे, फिर बताएंगे रियलिटी में क्या होता है। लास्ट में इस पे उम्मीद रखेंगे और बताएंगे रियलिटी में क्या होता है, है ना। समझ में आया? ठीक है, जैसे कि किसी लड़का लड़की को आप जज करते हो कि नहीं अलग अलग, कि भैया नेचर कैसा है, दिखता कैसा है, कपड़े कैसे पहनता है, स्वभाव कैसा है, मम्मी पापा से कैसा स्वभाव है, उसी बेसिस पे फिर आप ट्रिक करते हो ना कि आपकी उम्मीदें तो ऐसी है कि अच्छा दिखना चाहिए, रहना अच्छा चाहिए, वैसा फलाना फलाना, लेकिन फिर वाकई में एक्चुअली में वो कैसा है, आप आउटकम निकालते हो कि नहीं। वैसे ही हम डेमोक्रेसी के साथ में कर रहे हैं। आपको कंसेप्ट समझ में आया? ये इतनी देर अभी तक जो मैंने बोला वो आपको यही बताया कि आखिर ये चैप्टर है किस बारे में, है ना। मतलब हम नाइन टेंथ में पूरा जो डेमोक्रेसी के बारे में पढ़ के आए उसको आज हम यहाँ पे कंक्लूड करेंगे इस चैप्टर के अंदर, है ना। कि डेमोक्रेसी के बारे में इतनी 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 जो सारी हमने बात करी कि फलाना है फलाना है, ऐसी है वैसी है, तो वाकई में कैसी है डेमोक्रेसी, उसके बारे में हम आज इस चैप्टर में बात करते हैं। यहाँ पे से आपको अभी इसके पहले वाले टॉपिक में से यहाँ से ज़रूर आपको एक क्वेश्चन आता है कि लोग जो है वो डेमोक्रेसी को क्यों प्रेफर करते हैं। तो इन कारणों से काफ़ी हद तक लोगों को डेमोक्रेसी से प्रेम है, ठीक है। ये ज़रूर से लिख लेना, ये पिछले साल के सीबीएसई के पेपर में कई सारे सेट्स में आया था, है ना। चलो अब हम आ जाते हैं इस बात पे कि क्या डेमोक्रेसी अकाउंटेबल है, रिस्पॉन्सिव है या फिर लेजिटिमेट गवर्नमेंट है। क्या डेमोक्रेसी अकाउंटेबल है, रिस्पॉन्सिव है, लेजिटिमेट गवर्नमेंट है? तो ये हमारी एक उम्मीद हो गई डेमोक्रेसी से। अब हम देखते हैं वाकई में है कि नहीं है। तो पहले समझ लो कि अकाउंटेबल, लेजिटिमेट, रिस्पॉन्सिव का मतलब होता क्या है। अकाउंटेबल का मतलब ऐसा होता है, अकाउंटेबल का मतलब ये होता है कि जब, जब ज़्यादा से ज़्यादा आपका जनता का पार्टिसिपेशन हो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में, है ना, फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ज़्यादा से ज़्यादा जनता का पार्टिसिपेशन हो, साथ ही साथ में जो डिसीजन आ रहे हैं, जो डिसीजन निकल के आ रहे हैं, जैसे मान लो कोई सा लॉ बनाना है, अब जो लॉ बनाना है तो इस लॉ पे बात करनी पड़ेगी। तो अब देखो मोनार्की और डिक्टेटरशिप में क्या होता है, मोनार्की और डिक्टेटरशिप में ऐसा होता है कि आ, आप दे दो कि ये ये प्रॉब्लम आ रही है जनता को, तो अब वो एक बंदा जो सोचेगा ना वो दूसरे एस्पेक्ट नहीं सोचेगा, वो सिर्फ एक एस्पेक्ट जो है वो सोचेगा कि हाँ ऐसा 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 कुछ होना चाहिए और ये जो है वो राइट डिसीजन है और वो थोप देगा। हालांकि उसके कुछ जो है वो डिसएडवांटेजेस भी हो सकते हैं, पर अगर वो उसको वो डिसएडवांटेजेस नहीं पता तो वो तो थोप देगा और तुमको करना पड़ेगा। लेकिन डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं होता, डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं होता। डेमोक्रेसी में थोड़ा समय ज़रूर से लगेगा, है ना, डिसीजन आने में समय ज़रूर से लगेगा, लेकिन जो डिसीजन आएगा वो ऐसा डिसीजन आएगा जो सबके हित में होगा। अब यहाँ पे समय भी क्यों लगता है? समय इसलिए लगता है क्योंकि हमने हमारे पार्लियामेंट में बहुत सारे लोग बिठा रखे हैं जो लोगों के ही रिप्रेजेंटेटिव है, जो अलग-अलग कास्ट, अलग-अलग कम्युनिटी, अलग-अलग बैकग्राउंड को बिलोंग करते हैं। तो जब भी कोई बात आती है कि हाँ इसके ऊपर आप अपना डिसीजन बताओ, तो सब लोग अपने अपने एस्पेक्ट से उसका अच्छा बुरा सब कुछ बताते हैं। तो ऐसे में क्या होता है ना कि पूरे देश के जितने भी लोग हैं उनके थॉट्स कवर हो जाते हैं। फिर उसके बाद फाइनली सोचा जाता है कि अच्छा अब जो है वो क्या डिसीजन लिया जाए, और फिर डिसीजन निकल के आता है। तो जाहिर सी बात है देर लगेगी, है ना, देर लगेगी, लेकिन क्वालिटी डिसीजन आएगा। क्यों, ये भी कैसे आ रहा है? क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का पार्टिसिपेशन है किसके अंदर? गवर्नमेंट के अंदर। समझ में आया? तो अकाउंटेबल है, ऐसी गवर्नमेंट क्या कहलाती है? अकाउंटेबल कहलाती है। तो क्या डेमोक्रेसी अकाउंटेबल है? बिल्कुल अकाउंटेबल गवर्नमेंट है, है ना। Allow citizen to participate in decision making, follows norms and procedures before arriving to a decision. Accountability समझ में आई। अब आते हैं हम रिस्पॉन्सिव पे। रिस्पॉन्सिव की बात करें तो रिस्पॉन्सिव क्या होता है ना, रिस्पॉन्सिव मतलब आप समझ लो कि रिस्पॉन्स देना, है ना। तो ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो कि आपकी ज़रूरतों को रिस्पॉन्स देती हो। आपने बोला कि हाँ यार ये दिक्कत आ रही है, मतलब आपने बोला कि महिलाओं को बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही है, बिल्कुल सेफ्टी नहीं है, फलाना ढिकना, ये जो बातें आपने रखी, तो गवर्नमेंट ऐसी हो कि इस बात पे रिस्पॉन्स दे, ना कि इस बात को इग्नोर करे। समझ में आ रहा है? तो ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या कहलाती है? रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट कहलाती है। साथ ही साथ में ऐसी गवर्नमेंट में, ऐसी गवर्नमेंट में हमेशा ट्रांसपेरेंसी रहती है। एक शब्द यूज किया गया है आपकी बुक में, ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी का मतलब अगर आपने बोला कि आप जो है ट्रांसपेरेंसी, आपने जो है वो बोला कि ऐसा ऐसा आप करो, है ना, तो आपके पास में अधिकार है कि आप उस प्रोसेस को भी चेक कर सकते हो कि कितना ये काम हुआ है, कितना काम बचाया है, कितना बजट में है, सारी चीज़ें। जनता को अधिकार है कि वो आरटीआई के तहत, राइट टू इन्फॉर्मेशन के तहत जो है वो सारी डिटेल्स निकाल सकती है। तो गवर्नमेंट जो गवर्नमेंट ट्रांसपेरेंट होती है वो गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिव होती है, यानी कि जनता की ज़रूरतों को रिस्पॉन्ड करती है। क्लियर है, समझ में आया? तो when it responds to the demands of public and consider very much part of the government. ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट बन गई, वोट ले लिया, अब गवर्नमेंट बन गई तो हम जनता को भूल गए, ऐसा नहीं है। रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट हमेशा आपकी चीज़ों को लेके, आपकी दिक्कतों को लेके रिस्पॉन्सिबल होती है। क्लियर है? तो अकाउंटेबल समझ में आया, रिस्पॉन्सिव समझ में आया। अब ऐसा कहना है भैया आपकी बुक का कि भले भले डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट अकाउंटेबल गवर्नमेंट ना वैसे तो है, लेकिन भले कभी ना हो, भले रिस्पॉन्सिव ना हो, लेकिन ये गवर्नमेंट लेजिटिमेट हमेशा होती है। ये दोनों भी होती ही है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। पर मान लो वर्स्ट केस में ऐसी गवर्नमेंट बन गई किसी देश में जो ना अकाउंटेबल है ना रिस्पॉन्सिव है, पर वो गवर्नमेंट लेजिटिमेट होगी ही होगी। क्यों लेजिटिमेट होगी? क्योंकि ये जनता की अपनी सरकार है, ठीक है। जब लाइफ में आपको कोई भी डिसीजन लेना होता है, है ना, तो आप जब किसी दूसरे का थोपा हुआ डिसीजन लेते हो ना, तो आपको हमेशा मन में ऐसा रह जाता है कि काश मैं मेरे हिसाब से कर लेता, काश मैं मेरे हिसाब से कर लेता। अच्छा हो जाता है तो बहुत खुश होते हो, लेकिन ज़रा सा बुरा हुआ तो आपको ऐसा लगता है कि यार मेरे को मेरे हिसाब से चीज़ें कर लेनी चाहिए थी तो अच्छा होता। और आपको अंदर डर भी रहता है क्या पता अच्छा होगा कि नहीं होगा, जब आप दूसरों का डिसीजन लेते हो। लेकिन जब आपका खुद का अपना डिसीजन होता है ना, तो अंदर भरोसा होता है कि बिगड़ेगा तो भी मेरा डिसीजन है, मैं उससे डील करूंगा, हिम्मत रखूंगा क्योंकि मेरा डिसीजन है। मैं कम से कम ये तो नहीं बोलूंगा ना कि यार तेरे कारण मैंने ऐसा किया, समझ रहे हो कि नहीं। तो ये क्या कहलाती है, ये लेजिटिमेसी कहलाती है। जब आपका अपना खुद का डिसीजन होता है ना, तो आपको भरोसा होता है, आप उसके अच्छे बुरे दोनों आउटकम से लड़ने के लिए तैयार होते हो, क्योंकि वो आपका डिसीजन है, है ना, बेझिझक आप लड़ने के लिए तैयार हो। तो गवर्नमेंट जो है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हमेशा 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 एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट होती है। क्यों? क्योंकि जनता खुद, जनता खुद, जनता खुद जो है वो क्या करती है, जनता खुद जो है वो क्या करती है, ऐसी गवर्नमेंट को तैयार करती है और जनता जो है वो उस गवर्नमेंट को चूज करती है। क्लियर है, समझ में आया है ना। तो अब तीनों आउटकम को, तीनों आउटकम को हम क्या कर लेते हैं, असेस कर लेते हैं ना। Is the democratic government efficient, मतलब इसके हिसाब से अगर हम बात करें तो देखो इसको डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के कंपैरिजन में देखो तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट तो क्या करती है, अकाउंटेबल होती है, क्योंकि जनता जो है वो उसके अंदर इन्वॉल्व रहती है डिसीजन मेकिंग में, जाहिर सी बात है, इसलिए देरी लगती है, इसीलिए क्वालिटी डिसीजन आता है। गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिव भी होती है। क्यों रिस्पॉन्सिव होती है? क्योंकि भैया ट्रांसपेरेंट है, है ना, आप उसमें से निकाल सकते हो कि भैया काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, चल रहा है कि नहीं चल रहा है, कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही है। लेजिटिमेट भी है क्योंकि जनता ने खुद ने उस गवर्नमेंट को चुना है, ठीक है। तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ये तीनों तो है, इसलिए एफिशिएंट भी है, इसलिए अच्छे से काम भी चल जाता है काफ़ी हद तक। लेकिन वही नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की अगर आप बात करोगे ना, तो वहाँ ऐसा कुछ नहीं होता। नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के में आप उठा लो, मोनार्की उठा लो, डिक्टेटरशिप उठा लो, तो उनकी इच्छा हुई तो वो रिस्पॉन्सिव रहेंगे, उनके फ़ायदे का काम हुआ, उन्हें लगा कि हाँ इस पे काम किया जा सकता है तो वो काम करेंगे, ठीक है। अब मान लो ऐसा राजा आ जाए, ऐसा बंदा आ जाए जो ये सोचे कि नहीं मेरा धर्म है, तो फिर वो बात अलग है, लेकिन वो काफ़ी कम केसेस में होता है। यूजुअली गद्दी मिलने के बाद में अगर आपके पास में कोई रोक टोक नहीं है ना, तो आप रिस्पॉन्सिव नहीं रह जाते, आप अपने हिसाब से काम करते हो। ना ही अकाउंटेबिलिटी होती है क्योंकि लोगों का पार्टिसिपेशन होता ही नहीं है।
है ना। वो अपने कुछ चेले चपाटे चुनता है, है ना, उन्हीं की बात सुनता है, कई बार उनकी भी बात नहीं सुनता, है ना। वो अगर उनके अगेंस्ट जाते हैं तो उनको भी मारपीट देते हैं, वो ख़त्म कर देते हैं। तो अकाउंटेबिलिटी भी नहीं मिलती, रिस्पॉन्सिव भी नहीं मिलती, लेजिटिमेसी की तो बात ही नहीं है। क्यों? क्योंकि लोगों ने चुना ही नहीं है ना उनको। वो तो अचानक से लीडर उभर के आए, शुरुआत में अच्छे लगे, वो डिक्टेटर हो गए। अब जनता भले चाहे उनको हटाना, लेकिन हटा ही नहीं पाती। मोनार्की है, जनता भले चाहे हटाना, हटा ही नहीं पाती। और अगर कभी हटाएगी भी तो, तो डेमोक्रेसी के थ्रू ही हटा पाएगी, नहीं तो नहीं हटा पाएगी, है ना। तो हमने इस, इस पर्टिकुलर टॉपिक से क्या सीखा, इस टॉपिक से क्या सीखा कि हमने डेमोक्रेसी पे एक उम्मीद रखी कि क्या डेमोक्रेसी एफिशिएंट है, यानी कि क्या डेमोक्रेसी अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिव, लेजिटिमेट है as compare to non democratic government. तो हाँ, ठीक है, भले अकाउंटेबल रिस्पॉन्सिव ना हो पर लेजिटिमेट हमेशा रहेगी। और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट तो ये तीनों भी नहीं होती। इसी कारण से ये हमने उम्मीद रखी और ताली बजा दो डेमोक्रेसी के लिए कि डेमोक्रेसी इस उम्मीद पे खरी उतरी, है ना। मतलब as compare to non democratic government काफ़ी अच्छी है और यही कारण है कि हम डेमोक्रेसी को पसंद करते हैं, ठीक है। तो ये पहला कारण हो गया कि भैया जो डिलेमा है, है ना, जो डिलेमा हमारा था कि डेमोक्रेसी जो है प्रिंसिपल के नाम पे तो बहुत अच्छी है, लेकिन प्रैक्टिस में हम देखो तो गड़बड़ कर जाती है। तो क्या यहाँ पर ऐसा है? नहीं, इसमें ऐसा नहीं है, ठीक है। अगर लोग इन चीज़ों को फॉलो करते रहेंगे तो सब कुछ बहुत अच्छा चलता रहेगा और यही कारण है कि लोगों के बीच में डेमोक्रेसी को लेकर बहुत प्यार है। क्लियर है, समझ में आया है ना। अब अगले वाले पे आ जाते हैं। अगले वाले में आ-, आके हम बात करें तो ये कहता है इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होता है क्या डेमोक्रेसी में? तो ये हमारी दूसरी उम्मीद है डेमोक्रेसी के ऊपर, है ना। क्या इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, मतलब जनता ने अगर सरकार चुनी है तो इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होना चाहिए, है ना। तो अब यहाँ पे कुछ हमारी उम्मीदें हैं पर रियलिटी कुछ अलग है, ठीक है। अकाउंटेबिलिटी, रिस्पॉन्सिव, लेजिटिमेसी में तो सब ठीक था। अब यहाँ पे अगर हम बोले तो यहाँ पे हमारी उम्मीदें तो अच्छी है इससे कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, डेवलपमेंट होगा। इकोनॉमिक ग्रोथ डेवलपमेंट से मतलब पैसे के तौर पे, ठीक है, पैसों के तौर पे, है ना। तो यहाँ पे अगर आप देखो मतलब देश में कहीं ना कहीं डेवलपमेंट होगा, ये कुल मिला के बात, है ना। तो यहाँ पे अगर हम देखें, यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारी उम्मीद क्या है कि भैया अगर डेमोक्रेसी अच्छी गवर्नमेंट होगी तो क्या होगा, डेवलपमेंट तो होगा ही होगा। अच्छी गवर्नमेंट अगर होगी तो डेवलपमेंट तो होगा ही होगा। लेकिन डेटा कुछ और कहता है, ठीक है। डेटा क्या कुछ क्या कहता है और, और कुछ कहता है। ये हमारा कुछ, हमारा जो है वो मॉरल, मॉरल तरीके से अगर हम सोचें तो ये है कि हाँ डेमोक्रेसी अगर अच्छी गवर्नमेंट है तो डेवलपमेंट देना चाहिए, है ना। लेकिन प्रूडेंशियली अगर देखा जाए, प्रूडेंस के साथ यानी कि फैक्ट्स के साथ में अगर देखा जाए, फैक्ट्स फिगर्स स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से देखा जाए तो 1950 से 2000 तक डिक्टेटरशिप में ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट हुआ है एज कंपेयर टू डेमोक्रेसी, ठीक है। डेमोक्रेसी से ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट हुआ है डिक्टेटरशिप में। तो फिर हम क्यों डेमोक्रेसी को फॉलो करते हैं?
सवाल आता है then why do we accept democracy over dictatorship? क्यों हम ये नहीं कहते कि इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट डिक्टेटरशिप में ज़्यादा है तो चलो हम तो डिक्टेटरशिप को ले लेते हैं, डेमोक्रेसी को हटाओ। क्यों हम ऐसा नहीं करते? तो इसके भी कुछ कारण हैं। हम ऐसा इसलिए नहीं करते क्योंकि डेमोक्रेसी के कुछ और ढेर सारे फायदे हैं जो इसको आउटग्रो कर जाते हैं, है ना। एक तो सबसे पहली चीज़ कि अगर डिक्टेटरशिप में डेमोक्रेसी से ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट है तो वो कोई बहुत ज़्यादा नहीं है कि आप बाकी डेमोक्रेसी की सारी अच्छाइयाँ भूल के और इधर चले जाओ, ऐसा नहीं है। भी अगर थोड़ा ज़्यादा तो बहुत थोड़ा ज़्यादा है इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। साथ ही साथ में डेमोक्रेसी में फ़ायदे कितने हैं? डेमोक्रेसी में ऐसे ऐसे फ़ायदे जो डिक्टेटरशिप में है ही नहीं। डिक्टेटरशिप में तो आपको फ्रीडम ज़रा सा भी नहीं मिलना। वो बोलेंगे कि चलो तो चलोगे, वो बोलेंगे बैठ जाओ, चार दिन तक बैठे रहना, उठना मत, तो आपको ऐसा ही करना पड़ेगा। लेकिन क्या डेमोक्रेसी में ऐसा है? नहीं, आप चैन की सांस ले सकते हो। तो मतलब ये वही बात हो गई कि दो रोटी खाएंगे पर सुख से खाएंगे, इसीलिए हम क्या करते हैं, डेमोक्रेसी को चूज करते हैं। भले यहाँ पे डिक्टेटरशिप में एक एक्स्ट्रा सब्जी मिल रही हो, लेकिन वो सब्जी थोड़ी मिल रही है, ठीक है, तो और दुख के साथ में मिल रही है, मार पिटाई के साथ में मिल रही है, तो हम क्यों ले भैया, नहीं खाएंगे एक एक्स्ट्रा थोड़ी सी सब्जी, है ना। हम दो रोटी खा लेंगे लेकिन सुख से खाएंगे, हंसी मजाक करके सबके साथ में, मुंह बना के नहीं। समझ में आया? क्लियर है? ये अंतर है, है ना। तो हमने इसमें क्या सीखा, हमने डेमोक्रेसी से उम्मीद रखी कि भैया इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होना चाहिए, है ना, अगर अच्छी गवर्नमेंट है तो होगा। पर ऐसा फैक्ट्स के तौर पे पाया गया कि डिक्टेटरशिप में इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ज़्यादा है as compare to develop democracy, है ना। तो फिर हमने डेमोक्रेसी को क्यों चूज़ किया? तो हमने इसलिए चूज़ किया क्योंकि सबसे पहला रीज़न कि यदि ज़्यादा है तो कोई बहुत ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा है, है ना। और थोड़ा सा है साथ ही साथ में डेमोक्रेसी के साथ में तो और भी कई सारे फ़ायदे हैं ना। वहाँ थोड़ा सा इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट के लालच में अगर हम डिक्टेटरशिप को फॉलो भी कर लेते हैं तो हमारा तो जीना हराम हो जाएगा, है ना, क्योंकि हमको एक ही बंदे के इशारों पे नाचना पड़ेगा। लेकिन डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं है, है ना। डेमोक्रेसी में ऐसा है कि कम पैसा मिलेगा कोई बात नहीं, पर हम अपने हिसाब से जी पाएंगे, <laughs> है ना। समझ रहे हो? तो आप हमेशा ऐसी जगह पर ही रहना पसंद करते हो जहाँ पे भले थोड़ा मिले कोई बात नहीं, ठीक है, लेकिन आप खुश रहना चाहिए, आप फ्री रहना चाहिए, आप अपनी इच्छा का कर पाना चाहिए। तो आप हमेशा उस जगह को चूज़ करते हो, इसलिए हम यहाँ पर भी डेमोक्रेसी को चूज़ करते हैं। तो मतलब ये ऐसा है कि भले डेमोक्रेसी हमको इस एस्पेक्ट पे कुछ नहीं निकाल के दे रही, पर क्योंकि डेमोक्रेसी दूसरे एस्पेक्ट में बहुत ज़्यादा अच्छी है इसलिए हम डेमोक्रेसी को चूज़ करते हैं, है ना। समझ में आया? तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये इस पे इसमें से आपको क्या क्वेश्चन निकाल के पूछ सकते हैं। देखो पिछले वाले में से आपको क्या क्वेश्चन निकाल के पूछ सकते हैं कि is democracy accountable, responsible, legitimate. तो आपको ये तीनों चीज़ें और ये तीनों पॉइंट्स लिखने पड़ेंगे, है ना, और एक्सप्लेनेशन करना पड़ेगा डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को कंपेयर करके, जो मैंने आपको समझाया। इसमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भैया डिक्टेटरशिप में देखा गया कि इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ज़्यादा है एज कंपेयर टू डेमोक्रेसी, तो भी हम डेमोक्रेसी को क्यों चूज करते हैं, तो आपको ये दो रीज़न लिख के आने हैं, है ना। ऐसे आपसे हर एक टॉपिक में से एक सवाल पूछा जा सकता है, फिलोसॉफिकल सवाल बनेगा इस चैप्टर में से, है ना, फिलोसॉफिकल सवाल। तो यहाँ पे से अगर कुछ पूछा गया तो ये दो पॉइंट आपको लिख के आने हैं। क्लियर। अगले पे आ जाते हैं, reduction of inequality and poverty, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमारी कुछ एक्सपेक्टेशन है और रियलिटी थोड़ी सी अलग है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डेमोक्रेसी से क्या उम्मीद रखी कि भैया इनइक्वालिटी जो है, ठीक है, मतलब जो एक लोगों के बीच में मतभेद है, है ना, जो भेदभाव है कहीं ना कहीं वो कम होना चाहिए, है ना, और पावर्टी भी कम हो जानी चाहिए, ठीक है। ये हमने क्या रखी, डेमोक्रेसी से उम्मीद रखी। अब रियलिटी क्या है, रियलिटी ये है, मतलब कुल मिला के एक्सपेक्टेशन हमने रखी कि इनइक्वालिटी और पावर्टी का कुल मिला के मतलब ये है कि लोगों के बीच में जो कि पैसे की ऊंच नीच है, कि रिच जो है वो बहुत रिच होते जा रहे हैं, पुअर जो है वो और पुअर होते जा रहे हैं, तो फिर ऐसे में क्या किया जाए, ऐसे में क्या किया जाए, है ना। तो ये हमने क्या रखी है, उम्मीद रखी है कि भैया अगर डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इतनी अच्छी है तो वो क्या कर देगी, सब ठीक कर देगी, मतलब कि सब लोगों के पास में बराबर बराबर कहीं ना कहीं इनकम आ जाएगी, साथ ही साथ में सभी लोग रिच पुअर सभी लोग जो है वो रिसोर्सेज बराबर ही इक्वली तरीके से यूज़ कर पाएंगे, है ना। ये हमने क्या रखी, उम्मीद रखी डेमोक्रेसी से। पर अब रियलिटी में क्या हो रहा है, रियलिटी में ये हो रहा है कि पॉलिटिकल इक्वालिटी तो लोगों को दी गई है कि भैया आप जो है वो सब सब सबका एक वोट का एक वैल्यू है, है ना, वोटिंग राइट्स आपके पास में सबके पास में बराबर है, भले आप रिच हो पुअर हो कोई भी हो। तो पॉलिटिकल इक्वालिटी तो डेमोक्रेसी में जनता के पास में है, लेकिन इकोनॉमिक इक्वालिटी में इक्वालिटी जो है वो जनता के पास में डेमोक्रेसी में नहीं है, ठीक है, नहीं है। और ये सत्य है कि भैया आप कितनी ही डेमोक्रेसी उठा के देख लो, सब में ऐसा है कि रिच जो है वो पुअर, रिच जो है वो रिच और ज़्यादा रिच होते जाते हैं, पुअर जो है वो और पुअर होता जा रहा है। साथ ही साथ में रिसोर्सेज जो है वो देश के, तो रिच जो है वो ज़्यादा रिसोर्सेज यूज़ करते हैं, पुअर जो है वो उनको रिसोर्सेज का कोई बैलेंस मिल ही नहीं पाता, है ना। तो फिर ऐसे में क्या किया जाए, व्हाट कैन बी डन, इसका सॉल्यूशन क्या है? तो सॉल्यूशन यही है कि सरकार को इसके ऊपर काम करना चाहिए, है ना। कि डेमोक्रेसी तो कहती है कि भैया आप इक्वालिटी रखो, ऐसा मत करो कि भैया बैलेंस ही नहीं है, रिच जो है वो रिच होता जाए, पुअर जो है वो पुअर होता जाए। तो ऐसी डेमोक्रेसी का क्राइटेरिया ये है ही कि भैया सब लोगों को सारी चीज़ें जो है वो मिलनी चाहिए, है ना। पर देखो डेमोक्रेसी क्या कर रही है ना, एटलीस्ट ये करके दे रही है एज कंपेयर टू दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। हम ये देखें कि बराबर, भले पैसा बराबर नहीं मिल रहा हो, पर लोगों के पास में अपॉर्चुनिटी बराबर है, ठीक है, लोगों के पास में अपॉर्चुनिटी बर, बर, बराबर है। सभी लोग डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में सभी लोग पढ़ाई कर सकते हैं, सभी लोग मन मर्जी की चीज़ चूज़ कर सकते हैं, सभी लोग मन मर्जी का ऑक्यूपेशन चूज़ करते कर सकते हैं, सभी लोग जो है वो ट्रेड कर सकते हैं, हर काम हर इंसान कर सकता है। ऐसा नहीं है कि भैया किसी काम पे रोक टोक है कि नहीं ये काम रिच ही करेगा, ये काम पुअर नहीं करेगा, तो फिर ऐसे में पुअर और पुअर होता जा रहा है, रिच और रिच होता जा रहा है, ऐसा नहीं है। अपॉर्चुनिटी सबके पास में बराबर है। अब ऐसे में कोई बंदा उस अपॉर्चुनिटी का ज़्यादा यूटिलाइजेशन करके और आगे बढ़ जाए तो इसमें डेमोक्रेसी क्या करे?
आप भी जो पुअर हैं वो भी उसका यूटिलाइजेशन करो, है ना, उसमें अपनी स्किल बढ़ाओ, अपना दिमाग लगाओ, दिन रात मेहनत करो, दिन रात एक कर दो। आप देखते हो हमारी जो, हमारा जो देश है वो खुद एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है। आप देखो कि जितने भी बड़े से बड़े पोस्ट पे लोग हैं, जितने भी अमीर से अमीर लोग हैं, वो सब उनके ज़माने में गरीब से गरीब स्थिति में थे। तो अगर डेमोक्रेसी में ऐसा होता कि वो और पुअर होना होते तो वो और पुअर हो जाते, वो कभी उस पोजीशन पे पहुंचते ही नहीं। पर ऐसा नहीं है, डेमोक्रेसी ने हमेशा आपको बराबरी की अपॉर्चुनिटी दी है कि आपके पास में काबिलियत है, अगर आप मेहनत करने को तैयार हो, आप फेलियर से नहीं डरते, तो आप आगे बढ़ते जाओ, आपको कोई नहीं रोके टोकेगा, आप आज नहीं तो कल सक्सेस आपके कदम चूमेगी, लेकिन काम आपको करना पड़ेगा, ठीक है। अब आप देखो कई सारे पुअर लोग, मतलब देखो मैं ये नहीं कह रही कई सारे लोगों तक वो अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती, उस बात को मैं मानती हूँ, लेकिन आप अधिकतर लोगों को देखोगे जो जिनके पास में थोड़ा बहुत भी पैसा आता है, भारत देश में भी आप ऐसे लोगों को देखोगे, अधिक सबकी बात नहीं कर रही पर मोस्ट लोगों की मैं बात कर रही हूँ, दिन में जाते हैं पैसा कमाते हैं, रात में आते हैं दारू पीते हैं, घर में मारपीट करते हैं, बस। मतलब रिच बंदा रिच कब बनता है ना, जब वो पैसा कमा के आए, उसको इन्वेस्ट करे, उसमें से पैसा बनाए, फिर उस पैसे का थोड़ा हिस्सा खर्च करे, फिर इन्वेस्ट करे, फिर आगे बढ़े, और कंटिन्यूअसली ये काम कम से कम आठ से दस साल करे तो वो आगे बढ़ेगा, बिल्कुल बढ़ेगा, क्यों नहीं बढ़ेगा। मेरे खुद के पापा, मैं मेरी खुद की फैमिली की बात कर रही हूँ, हमारी इतनी ज़्यादा स्थिति खराब थी जिसकी कोई हद नहीं है, जब मैं पैदा नहीं हुई थी या मम्मी पापा की शादी हुई थी तब। तो अगर डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ऐसी होती कि यहाँ पर इसकी गाइडलाइन नहीं होती कि रिच और रिच होता जाएगा, पुअर और पुअर होता जाएगा, तो हम शायद अभी कहीं नहीं होते यहाँ पर। लेकिन पापा ने मेहनत की, क्यों? उन्होंने अपॉर्चुनिटी देखी, सब चीज़ उनके पास में खुली थी, हाथ पैर दिमाग सब कुछ उनके पास में था, उन्होंने उसका यूटिलाइजेशन किया, दिन रात मेहनत की, एक किया, तो आज अच्छी पोजीशन पे हैं हम लोग, काफ़ी अच्छी पोजीशन पे हैं। हमको पढ़ाया लिखाया, हमने एजुकेशन गेन की, हम आपको पढ़ा लिखा रहे हैं, तो सारी चीज़ें हो रही है कि नहीं हो रही है। तो अगर आप मेहनत करोगे तो सब कुछ मिलेगा, क्योंकि अपॉर्चुनिटी डेमोक्रेसी बराबर देती है। लेकिन ये चीज़ दूसरे देशों में नहीं है, दूसरे देशों में मतलब दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में नहीं है। दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में आपके पास में इनइक्वालिटी जो रहेगी रहेगी पैसे की, साथ ही साथ में आपके पास में अपॉर्चुनिटी भी बराबर नहीं रहेगी। रिच के पास में ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है, वो राजा बनेगा, राजा का बेटा राजा, राजा का बेटा राजा बनता चला जाएगा, है ना, ट्रेडर का बेटा ट्रेडर का बेटा चलता बनता चला जाएगा, दू, दूसरे लोग उस पोस्ट पे नहीं आ पाएंगे कभी भी जब तक वहाँ पे वो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। जैसे ही वहाँ पे डेमोक्रेसी आएगी, वहाँ पर सबको बराबर अपॉर्चुनिटी, जो नेता बनना चाहे नेता बने, जो आर्टिस्ट बनना चाहे वो आर्टिस्ट बने, जो जैसे जो काम करना चाहे वो करे, बकायदा उसको मेहनत करनी पड़ेगी आगे बढ़ने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप व्हाट कैन बी डन पे क्या लिख सकते हो कि सबसे पहली चीज़, कि डेमोक्रेसी ये नहीं कहती कि आपको अपॉर्चुनिटी नहीं दे रही है ना, कि रिच को अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिल रही है, पुअर को अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है, नहीं, ऐसा नहीं। डेमोक्रेसी कम से कम अपॉर्चुनिटी तो दे रही है। अभी हमारे ऊपर है कि हम उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि पुराने सारे एग्जाम्पल्स में हम देख सकते हैं आज जो है हमारे घर में हमारे जो बड़े से बड़े लोग हैं, धीरू भाई अंबानी को देख लो, टाटास को देख लो, कितने ही लोगों को आप देख लो, शाहरुख खान, एक्टर्स में भी आप देख लो, कितने ही लोगों को आप देख लो, सबने गरीब से गरीब हालत देखी है, मेहनत की है, अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाया है, जो मिला वो काम उन्होंने किया और आज आज आगे हैं। कितना आगे हैं ये हम देख रहे हैं, आज उनके बच्चे एंजॉय कर रहे हैं एकदम बढ़िया से। तो फिर आप सवाल नहीं उठा सकते कि उनके बच्चे क्यों एंजॉय कर रहे हैं, उनके माता पिता ने मेहनत की है यार, तो वो क्यों नहीं एंजॉय करेंगे? तुम्हारे माता पिता मेहनत करते तो तुम ही इंजॉय करोगे ना, दूसरे पड़ोसी को थोड़ी दे के आएंगे, हम ही करेंगे ना। हमारे मम्मी पापा ने मेहनत की तो हम इंजॉय करेंगे, दूसरे को थोड़े ना दे के आ जाएंगे। तो सेम चीज़ है वो वाली भाई, अब उनके माता पिता ने इतनी मेहनत की तो उनके बच्चों को वो प्रिविलेजेस मिलेंगे, जाहिर सी बात है। लेकिन अगर ऐसा है कि आप पुअर हो, आपके पास में पैसा नहीं, फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब है, तो सरकार आपको मेधावी योजनाएं देगी, आपको सरकारी कॉलेजेस देगी, पर आपको एग्जाम पास करनी पड़ेगी, आपको उसके लिए रिसोर्सेज भी देगी, यूट्यूब पे आपको क्लासेस भी देगी, सब कुछ मिलेगा आपको, पर आपको पढ़ना पड़ेगा, आपको एग्जाम पास करनी पड़ेगी, आपको उसके बाद में कॉलेज मिलेगा। अगर आप केपेबल हो तो आपको चीज़ मिलेगी, आप आगे बढ़ोगे, नो डाउट, ठीक है। तो कम से कम सरकार, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आपको अपॉर्चुनिटी देती है जो कि दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आपको नहीं देती। ये पॉइंट समझ में आया, ठीक है। क्यों हम प्रेफर करते हैं? तो अब यहाँ से सवाल आ सकता है कि डेमोक्रेसी में तो पॉलिटिकल इक्वालिटी है, इकोनॉमिक इक्वालिटी तो है ही नहीं, फिर हमने क्यों डेमोक्रेसी को चूज़ किया? तो इसलिए चूज़ किया क्योंकि डेमोक्रेसी हमको बराबर अपॉर्चुनिटी देती है। रिच के पास में भी उतनी अपॉर्चुनिटी है जितनी दूसरे लोगों के पास में है। बाकायदा करना अगर कुछ है तो हमें मेहनत करनी है, हमें आगे बढ़ना है तो हम भी आज नहीं तो कल सक्सेसफुल होंगे। लेकिन दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में अपॉर्चुनिटीज़ भी बराबर नहीं मिलती। समझ आया? चलो आगे आ जाते हैं। How does it allots accommodation of social diversity, है ना। तो जब दे, जिस देश के अंदर बहुत सारे तरह तरह के लोग देखने को मिलेंगे तो फिर ऐसे देश में क्या रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं? हाँ हो रहा है, ठीक है। तो जब जिस देश में बहुत सारे बहुत सारे तरह तरह के लोग मिलेंगे तो क्या फिर वहाँ पे लड़ाई झगड़े होंगे? तो हमने यहाँ पे डेमोक्रेसी से क्या उम्मीद की कि भैया अगर डेमोक्रेसी इतनी अच्छी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है तो सब लोग एकदम पीसफुली और हारमोनियस लाइफ जीनी चाहिए, सब लोगों को दिक्कतें नहीं होनी चाहिए। तो हम यहाँ पे ये उम्मीद रख रहे हैं, do democracy lead to peaceful and harmonious life among citizen. और इस टॉपिक में से सेम ये क्वेश्चन बन के आता है, है ना, कि क्या डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में या डेमोक्रेटिक देश में रहने वाले लोग शांतिपूर्वक और खुशहाल जीवन जीते हैं? तो बिल्कुल बिल्कुल जैसे कि बेल्जियम के केस में देख लो, उन्होंने क्या किया, उनके यहाँ पे अलग अलग एथनिक पॉपुलेशन थी, ठीक है, डच बोलने वाले लोग, फ्रेंच बोलने वाले लोग, फिर जो गिनती में कम है वो रिच एंड पावरफुल है, जो गिनती में ज़्यादा है उनके पास में एजुकेशन डेवलपमेंट नहीं है, फिर कैपिटल में अलग ही स्थिति थी। तो वो क्योंकि उन्होंने डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अपना रखा था तो वहाँ के लीडर्स ने सोचा, समझदारी से काम किया, चार बार कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया और एकदम बढ़िया से खुशहाली से रह रहे हैं। अगर वो नहीं करते तो भले देश के टुकड़े हो जाते, है ना, लेकिन लीडर्स ने उस पर काम किया, खुशहाली से वो रह रहे हैं। उन्होंने जैसे ही डेमोक्रेटिक रिजीम अपनाया, है ना, उसके ऊपर काम किया तो बढ़िया खुशहाल तरीके से रह रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें तो श्रीलंका की अगर हम बात करें, एग्जाम्पल ले अगर हम श्रीलंका का कि भैया जब आप ऐसी चीज़ें नहीं करोगे, जब आप इन चीज़ों को फॉलो नहीं करोगे, जब आप सबके बारे में सोच के नहीं चलोगे, तो फिर आपकी हालत श्रीलंका जैसी हो जाएगी, है ना। तो democracy usually develop a procedure to conduct their competition, है ना। This reduces the possibility of these tensions becoming explosive और वायलेंट, है ना। तो जब आपके पास में ये चॉइस रहेगी कि आप अगर चाहो, देखो डेमोक्रेसी में हर चीज़ ये है कि आपके पास में सब कुछ है, आप अगर चाहो, आप अगर चाहो तो आप इन सारी डिस्पैरिटीज़ को ख़त्म कर सकते हो और एकदम बढ़िया से खुशहाल जीवन जी सकते हो, जैसे कि बेल्जियम ने किया। और अगर आप नहीं चाहोगे तो श्रीलंका जैसी हालत आपकी हो जाएगी, ठीक है। डेमोक्रेसी एकदम बढ़िया से आपको कंधे पे बिठा के चलती है। बाकायदा दो बाकायदा दो चीज़ें फॉलो होनी चाहिए। अगर आपके देश में अलग अलग तरह के लोग रहते हैं, अलग अलग बोली बोलने वाले, अलग अलग रंग, अलग अलग कलर, अलग अलग मतलब कुछ भी, किसी भी तरीके की डाइवर्सिटी अगर लोगों के बीच में है आपके देश में, और आप चाहते हो कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हो और लोग शांति से रहें, तो आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। क्या? It is necessary to understand that democracy is not simply ruled by majority opinion. यहाँ पे मेजॉरिटी के दो मतलब है। मेजॉरिटी का एक दो मतलब, एक मतलब क्या होता है, मेजॉरिटी का नंबर वन मतलब ये होता है कि मान लो डच की हम बात करें, सॉरी सिंहाला की अगर हम, हाँ डच की बात कर लेते हैं, नहीं सिंहाला की बात कर लेते हैं, सिंहाला की बात कर लेते हैं और तमिल की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेजॉरिटी में कौन थे? सिंहाला थे, 74%। अब हम कहते हैं ना डेमोक्रेसी में हमेशा कि जो जो ज़्यादा लोग बोले वो काम करो, ये हमेशा मेजॉरिटी के हिसाब से चलेगा, है ना। डेमोक्रेसी मेजॉरिटी के हिसाब से चलती है। तो डेमोक्रेसी मेजॉरिटी के हिसाब से चलती है, इसका मतलब ये नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि जो गिनती में एक कम्युनिटी ज़्यादा है उसकी सुनेगी और जो गिनती में कम है उसकी नहीं सुनेगी, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है, है ना। मतलब पहला मतलब जो है, पहला मतलब जो है वो बिल्कुल भी नहीं है।
मेजॉरिटी का एक और मतलब निकल के आता है। एक और मतलब क्या कि ये सिंहाला, ये सिंहाला और ये जो तमिल है, ये सिंहाला और ये जो तमिल है मिलके पूरे देश की पॉपुलेशन है, ठीक है। अब ये मिलके, मिलके इनमें से ज़्यादा लोगों का जो डिसीजन आता है, इनमें से जैसे दो चॉइस दे दी है ना, दो चॉइस दे दी कि आप या तो ये कर लो या तो आप ये कर लो, है ना, ये दोनों चॉइस आपने रख दी, ठीक है, या दो तीन चॉइस दे दी। तो अब उन चॉइस में से इन सबको मिला के, सिंहाला तमिल सबको मिला के जिस चॉइस पे सबसे ज़्यादा इच्छा होगी उस चीज़ को फॉलो किया जाएगा। ये मेजॉरिटी का दूसरा मतलब होता है। जैसे कि इनको सिंहाला और डच को भी छोड़ो, आपको मैं इंडिया की टर्म्स में बताती हूँ। इंडिया में सबसे ज़्यादा माना जाता है कि हिंदू लोग हैं, है ना, हिंदू लोग हैं। तो एक मेजॉरिटी का मतलब क्या होता है कि भैया हिंदू लोग ज़्यादा हैं तो हिंदू लोग जो कह रहे हैं वो मान लो, है ना, हिंदू लोग जो कह रहे हैं वो मान लो, बाकी जो गिनती में कम लोग हैं यानी कि जो माइनॉरिटी है उनकी मत मानो। ये एक मतलब निकल के आ सकता है, पर असल में ये मतलब नहीं है। अब असल में मतलब क्या है? असल में मतलब ये है कि भले मेजॉरिटी में कोई भी हो, पर इनकी जो इच्छा निकल के आ रही है, माइनॉरिटी, हिंदू, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन, ईसाई, इनकी सबकी मिलके जो जब हम पोलिंग करेंगे और मिलके जो डिसीजन आ रहा है, जो डिसीजन सबसे ज़्यादा सारे लोग मिलके पसंद कर रहे हैं उस डिसीजन को फॉलो किया जाएगा, ना कि ये कि गिनती में ज़्यादा कम्युनिटी के हिसाब से कौन से लोग बोल रहे हैं वो फॉलो करें। आपको क्लियर है, समझ में आया? तो दोनों पॉइंट आप पढ़ो, दोनों पॉइंट आप पढ़ो, है ना। तो पहला ये कि इसका मतलब ये नहीं कि जो मेजॉरिटी, जो गिनती में एक कम्युनिटी ज़्यादा है उसकी बात मान ली जाएगी, जो गिनती में कम्युनिटीज कम है उनकी बात नहीं मानेगी, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होगा। होगा क्या कि rule by majority does not become rule by majority community in terms of religion, caste, creed and race. मतलब ये कि रूल बाय मेजॉरिटी का मतलब ये ना हो कि जो कम्युनिटी की गिनती ज़्यादा है उसकी बात मान ली जाए, ये ना हो। मेजॉरिटी का मतलब ये हो कि सारी कम्युनिटी मिलके जो एक डिसीजन ज़्यादा प्रेफर कर रही है उस डिसीजन को माना जाए। क्लियर है, समझ आया? जब ये चीज़ होगी, जब ये चीज़ होगी तब जो है वो शांति बनी रहेगी, सारे लोग आसानी से रह पाएंगे। जैसे कि इसको मैं और एक्सप्लेन करूं अगर, एक तो डच सिंहाली से समझ लिया, हमारे इंडिया से समझ लिया, एक और एग्जाम्पल ले लो कि आपकी क्लास है, आपकी क्लास है, ठीक है, या फिर आपका स्कूल है। अब स्कूल को लेना है एक डिसीजन, है ना, और स्कूल में एक क्लास जो है उसमें बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे हैं। तो ऐसा कहना है कि स्कूल वो डिसीजन ना ले जो वो एक क्लास में, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं, वो बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं उस क्लास के, तो हम उसी की मानेंगे, बाकी बच्चों, बाकी क्लास के बच्चों की नहीं मानेंगे, ऐसा ना हो।
क्या होना चाहिए इसके बजाय? इसके बजाय ये होना चाहिए कि उस क्लास में भले कितने बच्चे हो, टोटल क्लास, टोटल स्कूल के सारे बच्चे मिलाए जाएं, सारे बच्चे मिलाए जाएं, सबका ओपिनियन लिया जाए। तो जो सबसे ज़्यादा ओपिनियन, सबसे ज़्यादा मान्यता का होगा, सबके ओपिनियन को मिला के उस ओपिनियन को माना जाएगा। समझ में आई बात? क्लियर है? तो ये अगर जब तक ये चला, ये दो कंडीशन फुलफिल होती रही तो सोशल अकोमोडेशन भी होता रहेगा। सोशल डाइवर्सिटी का अकोमोडेशन, अकोमोडेशन मतलब क्या है? घर मिलना, है ना। कंपनीज अकोमोडेशन प्रोवाइड करती है ना कि आपको घर वर वगैरह हम सब देंगे, आप अच्छे से रह सकते हो। तो सोशल डाइवर्सिटी का अकोमोडेशन मतलब तरह तरह के लोग भी देश में शांति से रह पाएंगे, ठीक है। कब रह पाएंगे? जब ये दो चीज़ें फॉलो होंगी तब। तो आपसे यहाँ पे सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है, what are the two conditions, what are the two conditions that must fulfil in order to achieve the outcome of accommodation of social diversity. तो आपको ये दो पॉइंट्स लिखने पड़ेंगे। वो बड़े बड़े पैराग्राफ को एकदम शॉर्ट में बना के मैंने ये दो पॉइंट लिखे हैं। क्लियर है? समझ में आया? आगे बढ़ जाएं। लास्ट, लास्ट जो है dignity and freedom of the citizen. तो क्या डेमोक्रेसी, हमने यहाँ पे उम्मीद क्या रखी, हमने यहाँ पे उम्मीद क्या रखी कि क्या डेमोक्रेसी हर बंदे को इज्जत प्रोवाइड करती है, क्या डेमोक्रेसी हर बंदे को इज्जत प्रोवाइड करती है, डिग्निटी प्रोवाइड करती है और रहने का फ्रीडम देती है? तो बिल्कुल हाँ देती है। अब यहाँ पे सवाल आ जाता है कि हम जितनी भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट देखते हैं, जैसे इंडिया की बात कर लो तो महिला बहुत पीछे हैं, है ना। जो, अ, कास्ट बेसिस पे आप देख लो, कास्ट इनइक्वालिटीज़ हैं, तो है ना, बहुत सारे लोग पिछड़े वर्ग में हम आज भी बात करते हैं, है ना, उनको बैकवर्ड क्लासेस बोलते हैं, ठीक है, उनको बहुत सारी दिक्कतें फेस होती है। तो फिर, फिर ऐसा क्यों भाई, हम तो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, तो ऐसी कुछ बातें ही नहीं होनी चाहिए कभी, है ना। तो जब ये बातें हो रही है, जब इतना आगे पीछे का है लोगों के बीच में, तो फिर हम डेमोक्रेसी को क्यों फॉलो करते हैं? तो देखो ऐसा है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो एक्सप्लेनेशन बता रही हूँ। अब पहले मैंने आपको सिचुएशन बताई, अब मैं बता रही हूँ एक्सप्लेनेशन कि क्यों हमने डेमोक्रेसी को फॉलो किया। हम डेमोक्रेसी को इसलिए फॉलो कर रहे हैं क्योंकि ये जो सिचुएशन है ये बहुत अरसों से चली आ रही है। तो जब कोई रूढ़ी बहुत अरसों से चली आती आ रही होती है तो उसको अचानक से चुटकी बजा के साफ नहीं किया जा सकता, अचानक से चुटकी बजा के ठीक नहीं किया जा सकता। लेकिन जब डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी तो आपके पास में ऑप्शन रहेगा कि अगर आप चाहोगे इन दिक्कतों को ख़त्म करना तो आप इन दिक्कतों को धीरे-धीरे ख़त्म कर सकते हो, एक्शन उठा पाओगे। जैसे कि महिलाओं की अगर हम बात करें तो महिलाओं की प्रॉब्लम हर देश में रही, हर एक देश में रही, कोई सा भी देश उठा के ले लो, कई सारे देशों ने महिलाओं को माइनॉरिटी माना, उनको इज्जत नहीं दी, है ना, उनको वैल्यू नहीं दी। तो ऐसे में क्या होता है ना कि दिक्कतें काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। लेकिन वही दे ये तो बहुत बहुत अरसों से चला रहा है, तो अचानक से ये चीज़ ख़त्म तो होने वाली नहीं। लेकिन अगर कोई देश democratic form of government accept करता है तो ऐसे में महिलाओं के पास में भी अधिकार होंगे।
महिला जब तक नहीं चाह, नहीं बोलना चाहे, नहीं बोले, नहीं बोले, नहीं बोले, सहन करती रहे, सहन करती रहे, लेकिन क्योंकि अगर डेमोक्रेटिक फॉर्म है और एकदम अचानक से उसको रियलाइज हुआ कि नहीं यार मैं मैं ये नहीं सहन कर सकती, मैं केस करना चाहती हूँ, मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ, मैं पॉलिटिक्स में उतरना चाहती हूँ, तो बिल्कुल उसको कोई नहीं रोक सकता। ये डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ये जो है ये अपॉर्चुनिटी देती है, ठीक है। लेकिन जो दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वो ये अपॉर्चुनिटी नहीं देती। आप डिक्टेटरशिप देख लो, आप मोनार्की देख लो, उसमें ऐसा कुछ नहीं होता। जो डिक्टेटर चाहेगा वैसे ही होगा, जो मोनार्क चाहेगा वैसा ही होगा। महिला चाहे भी या जो निचले नीचे वर्ग के जो सेक्शन है, मतलब जो हमेशा से प्रताड़ित होते आए जो लोग, वो चाहे भी आगे बढ़ना तो वो नहीं बढ़ पाएंगे जब तक उनका राजा या उनका डिक्टेटर नहीं बढ़ने देगा। जो बढ़ने देगा तो आगे बढ़ेंगे, वो रोक देगा तो वापस पीछे हो जाएंगे, ऐसा। लेकिन डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं है, डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं है। अगर डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है तो आप चाहो, आप कदम उठाओ, आप आगे बढ़ो, आपको कोई नहीं रोक सकता। अगर कोई रोकता भी है तो आप कोर्ट के पास में जा सकते हो, आप केस कर सकते हो, आप अपनी आवाज़ उठा सकते हो, सब कुछ कर सकते हो, आपको कोई रोक टोक नहीं हो सकती। इसीलिए हम democratic form of government choose करते हैं, क्योंकि इस तरीके से डिग्निटी और फ्रीडम ऑफ सिटीजन लोगों को देता है। तो democracy stands much superior to any other form of government in promoting dignity and freedom of individual. सभी गवर्नमेंट से सबसे ऊपर है अगर बात आए कि डिग्निटी और फ्रीडम सिटीजन को मिलती है, कौन सी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देती है, तो डेमोक्रेसी देती है हमेशा हमेशा। सो, हालांकि ये है कि सोसाइटीज़ जो है वो सबऑर्डिनेशन डोमिनेशन पे बनी है, तो कुछ चीज़ें ऐसी है कि एकदम अचानक से नहीं हटाई जा सकती। जैसे वुमेन की बात करें तो हिस्टोरिकली मेल जो है वो डोमिनेट रहे हैं, कुछ समय लगेगा, लेकिन डेमोक्रेसी उस चीज़ को केयर के साथ में हैंडल करती है, करती आई है, करती रहेगी। साथ ही साथ में यही चीज़ आप कास्ट इनइक्वालिटीज़ के लिए भी देख लो, यही चीज़ होती रहेगी। चैप्टर यहाँ पे होता है समाप्त। समझ आया? एक बार मैं आपको फिर से रिवाइज करा देती हूँ। चैप्टर शुरू होता है यहाँ से कि भैया नाइन्थ टेंथ से आप डेमोक्रेसी के बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़ते समझते आए, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी है कि लोग ऐसा कहते हैं कि डेमोक्रेसी प्रिंसिपल के नाम पे तो बहुत अच्छी है, लेकिन प्रैक्टिस में देखो तो गड़बड़ हो जाती है। तो ये डिलेमा आता है। तो ये डिलेमा आया, इसने हमने सोचा कि चलो डेमोक्रेसी को हम अब आखिर में आके टेस्ट कर लेते हैं, अलग अलग तरीके से उसका असेसमेंट ले लेते हैं, है ना। तो हमने असेसमेंट लेना शुरू किया। अब असेसमेंट लेना ज़रूरी क्यों है? क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रिय फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है ये लोगों की। क्यों प्रिय फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है लोगों की? कारण जो है वो ये है। क्वेश्चन आए तो ये आंसर आप लिख देना, ठीक है। डिलेमा क्या है? तो ये डिलेमा हमारे पास में है कि भैया ऐसी ऐसी दिक्कत है, डेमोक्रेसी के लिए बोला जाता है कि नाम के लिए तो बहुत अच्छी है लेकिन प्रैक्टिस में देखो तो दिक्कतें हैं। तो हमने बोला चलो टेस्ट कर लेते हैं। हमने बोला क्या अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिव, लेजिटिमेट है, डेमोक्रेटिक नॉन डेमोक्रेटिक को कंपेयर किया, ठीक है। यहाँ से हमारा जो है वो काम हो गया। हमने बोला एकदम बढ़िया है, ठीक है। फिर हमने देखा कि क्या इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट मिलता है तो हमने देखा कि एक्सपेक्टेशन तो ये है, उम्मीद तो ये है कि मिलना चाहिए, लेकिन रियलिटी ये है कि डिक्टेटरशिप के पास में थोड़ा ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट देखा गया है एज कंपेयर टू डेमोक्रेसी। तो फिर हम क्यों डेमोक्रेसी को चूज़ करते हैं? तो इन दो कारणों के कारण हम डेमोक्रेसी को चूज़ करते हैं, क्योंकि पहला कारण तो डिक्टेटरशिप में अगर इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ज़्यादा है तो वो बहुत थोड़ा सा है, कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, है ना। तो फिर हम क्या चाहेंगे कि भैया मत हो भले से, ठीक है, इतना नहीं मिला तो कोई बात नहीं, पर डेमोक्रेसी हमको बहुत सारी दूसरी अच्छी अच्छी चीज़ें भी तो देती है। तो हमने क्या बोला, भले सूखी रोटी खाएंगे पर चैन से खाएंगे। लेकिन डिक्टेटरशिप की तरफ अगर चले गए तो फिर वहाँ पे क्या है, आपको दो सूखी रोटी के साथ में थोड़ी सब्जी अगर मिली भी तो थोड़ी मिलेगी और मार मार के वो खिलाएंगे, तो हमको वो नहीं पसंद। हमको क्या चाहिए, हमको डेमोक्रेसी चाहिए। दो सूखी रोटी मिली पर सुख से मिली, धीरे धीरे करके वो भी बदल जाएगा, है ना। तो ये दो पॉइंट आप इसके अंदर लिख सकते हो। साथ में इनइक्वालिटी और पावर्टी की बात की जाए तो भैया एक्सपेक्टेशन है कि इनइक्वालिटी पावर्टी नहीं होनी चाहिए, लोगों के पास में बराबर इनकम होनी चाहिए, रिसोर्सेज सबके पास में बराबर होने चाहिए, पर क्या ऐसा है? नहीं, रियलिटी ऐसा नहीं है। हाँ, हालांकि पॉलिटिकल जो है वो इक्वालिटी आपको मिली है कि आप वोट बराबरी से दे सकते हो, आप जो है वो इलेक्शन कंटेस्ट कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो, पर पैसे की जहाँ पे बात आती है, इकोनॉमिक डिस्पैरिटी की बात आती है, तो वहाँ पे गड़बड़ है डेमोक्रेसी में। तो फिर हम डेमोक्रेसी को चूज़ क्यों करते हैं? हम इसलिए चूज़ करते हैं क्योंकि डेमोक्रेसी बराबर अपॉर्चुनिटी देती है, ठीक है। क्योंकि डेमोक्रेसी तो नहीं पैसा बांट रही ना कि रिच को और पैसा बांट दिया, पुअर से पैसा छीन लिया, ऐसा तो नहीं कर रही, अपॉर्चुनिटी दे रही है। आप मेहनत करोगे, आपके पास में लगन है, आपके पास में स्किल है, आपके पास में टैलेंट है, सब कुछ है, तो आप आज नहीं कल आगे पहुंच जाओगे। लेकिन दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ऐसा नहीं है, अपॉर्चुनिटी भी आपको नहीं मिलेगी। अगली बात करें तो क्या सोशल डाइवर्सिटी अकोमोडेट होती है? तो हाँ होती है, बाकायदा आपको इन दो कारणों का ध्यान रखना है। लास्ट में बात करें तो क्या सिटीजन और फ्रीडम मिलता है लोगों को, सिटीजन्स को, और अगर मिलता है तो महिलाएं इतनी पीछे क्यों, कास्ट इनइक्वालिटीज अभी भी क्यों? तो आपको रीज़न देना है कि बहुत शांति से, ये सबसे बड़ी चीज़ है, ये सबसे बड़ी चीज़ है कि किसी भी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में डेमोक्रेसी सबसे टॉप लेवल पे है इन ऑर्डर टू कि भैया सिटीजन्स को रिस्पेक्ट, इक्वालिटी, फ्रीडम देना, है ना। अब कुछ चीज़ें ऐसी है जो बहुत सालों से, अरसों से चली आ रही हैं, तो उसको अचानक से तो नहीं हटाया जा सकता, धीरे धीरे साफ किया जा सकता है, जिसमें डेमोक्रेसी का काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा है। लास्ट में छोटी सी पिक्चर आपको ऐसा बोलती है कि भैया जित इस, इस बच्ची का एग्ज़ाम रहता है तो ये कहती है कि एग्ज़ाम तो है, मुझे ब-, बड़ी टेंशन हो रही है, लेकिन चलो ठीक है, मुझे तो इतना नहीं जज किया जाता जितना कि डेमोक्रेसी को जज किया जाता है। मतलब डेमोक्रेसी को इतने एस्पेक्ट पे तोला जाता है, हमेशा अच्छी है, नहीं है, ऐसा है, फलाना है, वैसा है, पर ठीक है, डेमोक्रेसी एक अच्छी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है अगर आप उनकी गाइडलाइंस को सही तरीके से मान के चलते हो। तो इस क्वेश्चन, इस चैप्टर में से आपको फिलोसॉफिकल क्वेश्चन आएंगे, है ना, मैंने हर जगह पर लिख के आपको दे दिए हैं, ठीक है। तो हर एक टॉपिक में से कहीं ना कहीं वो क्वेश्चन आ सकता है। सब चीज़ मैंने आपको समझा दी, आप रिवाइज कर लेना, एक बार एनसीईआरटी में से पढ़ भी लेना, बहुत अच्छे से हो जाएगा। जो भी डाउट है कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है। अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में, और ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करना। देखो कमेंट्स में ज़रूर से बताना, क्योंकि सेशन लाइव नहीं है इसलिए मैं आपके डाउट्स नहीं क्लियर कर पा रही हूँ, अभी प्रीमियर हो रहा है।
आप कमेंट्स में बता दो, मैं पढ़ लूँगी आपके डाउट्स जो भी रहे किसी भी टॉपिक में इस चैप्टर को लेके। अगर होगा तो हम एक फिर बाद में एक सेशन रख लेंगे डाउट क्लियरिंग इस चैप्टर को लेके, अगर ज़्यादा डाउट रहे और अगर ऐसा है कि आपको समझ में आ ही गया, छोटे मोटे डाउट है तो आप लिख दो कमेंट में, मैं आपको वहीं के वहीं समझा दूँगी। ठीक है, क्लियर है? चलो मिलते हैं अगले लेक्चर में, बाय।